Hey guys welcome back. So आज की वीडियो में हम LAP और Working Capital के अंदर क्या डिफरेंस है वो जानेंगे। मैंने Working Capital के ऊपर ऑलरेडी काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं जिनको मैंने शुरू सीरीज दिया, सीरीज नंबर दिया है, लेक्चर नंबर वन टू थ्री फोर ऐसे करके नाइन्टी फोर नाइन्टी फाइव तक बनाए हैं। तो LAP के ऊपर भी मैं, मैं कुछ वीडियोस बनाऊंगा, तो उनको मैं LAP के LAP वन, LAP टू, LAP थ्री इस तरह से डिनोट करूंगा ताकि आपको पहचान हो पाए कि ये LAP के रिगार्डिंग वीडियोस हैं। और साथ में प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको एक अलग से सेक्शन मिल जाएगा LAP की रिगार्डिंग असेसमेंट का। तो बेसिकली LAP की अगर असेसमेंट को समझना हो तो ये सबसे पहले वीडियो है आपके लिए। तो इसमें हम पहले तो ये समझेंगे कि LAP और Working Capital के अंदर थॉट प्रोसेस का डिफरेंस क्या है, क्या डिफरेंस है दोनों प्रोडक्ट्स के अंदर। वैसे तो बनाने को कितने ही डिफरेंस बनाए जा सकते हैं, बट मैंने कुछ डिफरेंसेस को एनलिस्ट किया है जो क्रिटिकल है आपके लिए जानने के लिए। तो आइए आज उन डिफरेंसेस के बारे में समझते हैं। देखिए, LAP होता है हमारा loan against property, ये फुल फॉर्म तो सबको पता ही है, loan against property. देखिए ये नाम से ही क्लियर हो जाता है, loan against property. अब Working Capital में भी property तो लेते ही हैं, पर ये प्रोडक्ट स्पेसिफिकली हमने नाम दिया कि loan against property, कि इसमें हम property के ऊपर लोन दे रहे हैं, राइट। तो मतलब इसके ऊपर इस प्रोडक्ट में कहीं ना कहीं property वर्ड पे काफी फोकस किया गया है, property वर्ड पे काफी फोकस किया गया है। तो that means जब भी आप इस प्रोडक्ट की असेसमेंट करेंगे, इस प्रोडक्ट को समझेंगे, तो आपको property वाला एरिया या property का कंफर्ट या property की क्वालिटी लगा लीजिए या property के ऊपर कितना लोन देना है, वो काफी ज्यादा फोकस्ड एरिया रहेगा आपके इस प्रोडक्ट में। जबकि Working Capital product में आपका खाली Working Capital यानी कि day to day business operations कैसे चल रहे हैं, कैसे मैनेज हो रहे हैं, उनको और बेहतर कैसे बनाया जा सकता है, किस तरह से प्रमोटर को हेल्प की जा सकती है, उसके बारे में ज्यादा इसके फोकस किया जाता है। तो Working Capital जहां जब मैं यहाँ पे वर्ड लिख रहा हूं तो मेरा मतलब है जो Working Capital की रनिंग फैसिलिटीज हैं, जैसे CC, packing credit, bank guarantees, LCs, इस तरह की। इसमें मैं टर्म लोन्स की बात नहीं कर रहा यहाँ पे, राइट। तो डिफरेंसेस क्या है LAP और उसमें? तो जो LAP product है वो लॉन्गर टेन्योर का प्रोडक्ट है। आपने देखा होगा कि जो LAP लोन्स होते हैं वो दस साल के भी होते हैं, पंद्रह साल के भी होते हैं। अब जैसे होम लोन्स हैं वो तो लोग बीस, पच्चीस, तीस साल तक के भी लेते हैं। यूजली LAP जो होते हैं वो पंद्रह साल के टेन्योर तक के होते हैं। और कई बैंक्स जो बोलते हैं कि अगर इंडस्ट्रियल property पे LAP लेना है तो मैक्सिमम दस साल का टेन्योर मिलेगा, कई कहते हैं अगर कई पंद्रह साल भी अलाउ करते हैं, ठीक है। तो अप टू फिफ्टीन ईयर्स तक के टेन्योर्स के यूजली LAP लोन्स मार्केट में देखे जाते हैं। तो आप कम से कम लेना हो तो कम से कम आप दो तीन साल तक का भी, पांच साल का, सात साल का, जितना मर्जी लोअर टेन्योर का बना लीजिए, बट टेन्योर इसका मोर देन ट्वेल्व मंथ्स होता है। LAP का जो टेन्योर होता है वो मोर देन ट्वेल्व मंथ्स होता है, तो लॉन्गर टेन्योर होता है इसका। जो Working Capital है वो शॉर्टर टेन्योर की होती है, यानी कि up to twelve months period की होती है। जो सीसी लिमिट्स वगैरह हैं जो आप पैकिंग क्रेडिट करते हैं, इनकी वैलिडिटी सिस्टम में ट्वेल्व मंथ्स की होती है। ट्वेल्व मंथ्स के बाद ये एक्सपायर हो जाती हैं, ट्वेल्व मंथ्स के बाद ये एक्सपायर हो जाती हैं, ठीक है। इसमें कुछ भी एक्सपायरी वाला फंडा नहीं होता।
ये एक बार दे दिया तो दे दिया, राइट। तो अब LAP product में क्योंकि property के ऊपर फोकस काफी ज्यादा है और आप लंबे समय के लिए लोन दे रहे हैं। देखिए आज आपने एबीसी कंपनी को, एबीसी कंपनी को या मिस्टर ए को, जो कि एबीसी कंपनी रन कर रहा है, इसको इंडिविजुअल नाम पे या इस फर्म को आपने एक LAP दे दिया एक करोड़ रुपए का दस साल के लिए, टेन इयर्स के लिए। तो आपने आज की डेट में, आज प्रेजेंट चल रहा है, आज की डेट में आपने ये प्रज्यूम किया कि ये जो पर्सन है ये दस साल तक अपना बिजनेस अच्छे से रन कर सकता है। आज की डेट में आपने उसके बिजनेस को एनालाइज किया और आपने जब इसको एक करोड़ का लोन देने के लिए मंजूर किया दस साल के लिए, तो आपने अपने मन ही मन एक चीज फाइनल कर ली। देखिए ये चीज लोग सोचते नहीं है, पर आप ये चीज समझिए, जैसे ही आपने आज इसको लोन दिया तो आपने मन ही मन ये मान लिया कि जो इसका बिजनेस आज की डेट में चल रहा है ये सेम लेवल पे ये बिजनेस दस साल चलाता रहेगा और रेवेन्यू जनरेट जितना आज कर रहा है, जितने कैश फ्लो जनरेट आज कर रहा है, इतने कैश फ्लो जनरेट वो दस साल तक करता रहेगा। इसी वजह से ये मेरा लोन दस साल में इजीली रीपे कर पाएगा। आपने जो दस साल में उसकी कॉन्टीजेंसीज आनी है उसको ये मान लिया कि वो सारी की सारी कॉन्टीजेंसीज एडजस्ट करने के बावजूद भी वो आज की डेट में जितनी इनकम अर्न कर रहा है उतनी इनकम अर्न करता रहेगा फ्यूचर में, ठीक है। तो क्योंकि आपने दस साल की प्रोजेक्शन एकदम से ही ले ली और उसकी आपने मतलब इतना टेक्निकल ज्यादा एनालिसिस तो किया नहीं होता, तो इस वजह से आपको प्रॉपर्टीज के ऊपर एडिशनल कंफर्ट चाहिए होता है, एडिशनल कंफर्ट आपको चाहिए होता है। इसके अंदर आप बोलेंगे कि अगर सौ रुपए की property है, अगर आपकी property वैल्यू सौ रुपए की है तो उसके ऊपर हम जो लोन देंगे वो साठ रुपए का ही देंगे या पचपन रुपए का ही लोन देंगे, या कुछ बैंक जैसे पैंसठ रुपए, सत्तर रुपए, एज पर डेविएशन या बैंक टू बैंक ये नॉर्म वेरी करता है। इसमें कोई स्टैंडर्ड प्रैक्टिस नहीं है। नॉर्मली साठ, पच-, साठ रुपए, पैंसठ रुपए, पचपन रुपए इसके बीच में वेरी करता है। प्लॉट के केस में पचास रुपए, पैंतालीस रुपए यहां तक भी गिर जाता है। तो आप अपना मार्जिन यहां पे बेटर रख के चलेंगे एज अ बैंकर, यानी कि आपका कोलेटरल कवर यहां पे हायर रहेगा और लो एलटीवी बहुत ही ज्यादा मतलब लोअर साइड पे आप यहां पे मेंटेन करेंगे, राइट। जबकि Working capital में आपने शॉर्टर टेन्योर के लिए लोन दिया होता है बारह महीने के लिए और आपकी मॉनिटरिंग भी रहती है, तो इसमें आपका कोलेटरल के ऊपर मार्जिन लोअर साइड पे रहता है। तो आप यहाँ पे कोलेटरल की अगर सौ रुपए की वैल्यू है तो आप सौ रुपए का लोन भी कर सकते हैं। हालांकि कई बैंक अस्सी नब्बे रुपए पे रिस्ट्रिक्ट करते हैं, मार्जिन रखने की कोशिश करते हैं, पर सौ रुपए के ऊपर सौ रुपए का लोन भी लोन दे सकते हैं। जो बड़े लोन्स की फाइल्स आती हैं पंद्रह बीस करोड़ पच्चीस करोड़ की फाइल, तो वहां पे तो सौ रुपए की property के अगेंस्ट बैंक्स एक सौ पच्चीस रुपए का लोन, एक सौ चालीस रुपए का लोन वो भी देते हैं, क्योंकि बैंकों ने सबने Working capital में करंट एसेट्स के ऊपर भी चार्ज लिया होता है, ठीक है, फिक्स्ड एसेट्स के ऊपर, मूवेबल फिक्स्ड एसेट्स के ऊपर भी चार्ज लिया होता है, जबकि LAP में ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो यहां पे हायर मार्जिन ऑन प्रॉपर्टीज आपका लिया जाता है।
जो LAP product की एलिजिबिलिटी है वो एलिजिबिलिटी कहां से सोची जाती है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से सोची जाती है। आपको इसकी एलिजिबिलिटी कैलकुलेट करने के लिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और, और एज रिजल्टेंट आईटीआर की जरूरत पड़ती है। तो फोकस कहां पे है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। जबकि Working capital की जब आप एलिजिबिलिटी असेसमेंट्स आप बनाते हैं एमपीबीएफ नॉर्म्स वगैरह, तो आपका फोकस कहां पे होता है? बैलेंस शीट एंगल पे। तो बैलेंस शीट के ऊपर आप ज्यादा फोकस करते हैं, क्या इन्वेंट्री साइकिल है, क्या गियरिंग है, क्या लिवरेज है, आ, क्या एमपीबीएफ नॉर्म है, क्या ऑपरेटिंग साइकिल है। तो बैलेंस शीट एंगल ज्यादा होता है, इसमें प्रॉफिट एंड लॉस एंगल ज्यादा होता है, ठीक है। इसका एंड यूज कोई भी पर्पस हो सकता है। जो आपको LAP मिल रहा है इंडिविजुअल को या फर्म को, तो ये अपने वो बिजनेस पर्पस के लिए भी यूज कर सकते हैं या नॉन बिजनेस पर्पस के लिए भी यूज कर सकते हैं। यूजली तो जो फर्म को लोन दिया जाता है तो उसमें तो यही बोला जाता है कि बिजनेस पर्पस के लिए यूज करें, बट बिजनेस पर्पस से मेरा मतलब है कि वो Working capital भी हो सकता है, फिक्स्ड एसेट्स इन्वेस्टमेंट्स भी हो सकता है, या कोई एनी अदर वो प्रोजेक्ट लगाना चाहता है उसके लिए भी हो सकता है। अगर इंडिविजुअल नाम पे दे रहे हैं आप LAP लोन, तो शायद उसने अपनी बेटी की शादी करनी हो तो उसके लिए LAP चाहिए हो तो माइट भी वो यूज भी हो सकता है। तो LAP का एंड यूज कुछ भी हो सकता है, राइट। जबकि जो Working capital product है इसका एंड यूज खाली बिजनेस ही होगा, नॉन बिजनेस पर्पज के लिए Working capital लोन नहीं दिया जाता। जो LAP product है वो फर्म के अलावा आप इंडिविजुअल नाम पे भी दे सकते हैं, यानी कि मैं हूं, अगर मैं आज मैं सैलरीड इंप्लॉय हूं, आप भी सैलरीड इंप्लॉय हैं या बनेंगे, तो आप अगर LAP लोन लेना चाहें तो आप इंडिविजुअल नाम पे भी LAP लोन ले सकते हैं। जबकि अगर आप इंडिविजुअल नाम पे सीसी लिमिट मांगने जाएंगे तो आपको इंडिविजुअल नहीं मिलती, वो सिर्फ आपकी फर्म को मिलती है, राइट। तो LAP product में प्रोडक्ट एक ही है, क्या? loanagainstproperty, property के अगेंस्ट लोन, जो कि एक ईएमआई बेस्ड लोन होगा, ईएमआई बेस्ड लोन आपको दिया जाएगा LAP के अंदर, ठीक है। तो प्रोडक्ट का थीम एक ही है, जबकि इसको इसकी एलिजिबिलिटी कैलकुलेट करने के मेथड्स कई हैं, काफी सारे हैं। जैसे रेंटल डिस्काउंटिंग का प्रोडक्ट आ जाता है, बैंकिंग का प्रोडक्ट आ जाता है, और लगा लीजिए लो एलटीवी प्रोडक्ट होता है एक, कि बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट एलटीवी के ऊपर कर दिया जाता है। एक पुराने टाइम पे चलता था को अपना डिमोनेटाइजेशन से पहले लिक्विड इनकम अप्रोच वाला प्रोडक्ट चलता था कि कच्चे की इनकम को एडजस्ट करके LAP दे दिया जाता है। तो मल्टीपल प्रोडक्ट्स रहते हैं LAP के अंदर आपकी एलिजिबिलिटी कैलकुलेट करने के लिए, पर प्रोडक्ट एक ही है LAP, जिसमें एक ईएमआई निकलनी निकलनी है आपकी, राइट। Working capital में प्रोडक्ट्स बहुत तरह की वैरायटी है प्रोडक्ट्स की, जैसे सीसी लिमिट है, ओडी लिमिट है, ड्रॉप लाइन ओडी लिमिट है, पैकिंग क्रेडिट लिमिट है, उसमें भी पैकिंग क्रेडिट में भी बाइफर्केशन है, प्री शिपमेंट, पोस्ट शिपमेंट, फिर बैंक गारंटीज हैं उसके अंदर, फिर उसके बाद आपकी लेटर ऑफ क्रेडिट की फैसिलिटीज है, बायर्स ऑफ बायर्स क्रेडिट की फैसिलिटी है, कैपेक्स एलसी है, फॉरेन करेंसी टर्म लोन्स की फैसिलिटी है, डब्ल्यूसीटीएल की फैसिलिटी है। तो मल्टीपल तरह के प्रोडक्ट्स हैं जिनको अलग अलग तरह से ऑपरेट किया जाता है Working capital के अंदर, ठीक है। बट उनकी एलिजिबिलिटी के कैलकुलेशंस के मेथड कंपैरेटिवली लिमिटेड है, है डिफरेंट मेथड है, जैसे MPBF one, MPBF two, turnover method, operating cycle method, cash budget method, तो इस तरह से मतलब मेथड्स तो हैं, पर उनकी लिमिटेड अवेलेबिलिटी है उन मेथड्स की, लिमिटेड यूज उनका है मेथड्स का, और मेथड्स भी लिमिटेड है। जबकि LAP product में काफी सारे वाइड रेंज ऑफ एलिजिबिलिटी कैलकुलेशंस के मेथड आ जाते हैं, राइट। तो LAP product में एक डिफरेंस इसी पॉइंट में एक साथ और हाईलाइट कर देता हूं कि इसमें अगर आपको एलिजिबिलिटी कैलकुलेट करनी है तो आप एक से ज्यादा पर्सन्स की एलिजिबिलिटी को कंबाइन करके, अगर आप एक प्लस दो तीन चार पांच बंदों की एलिजिबिलिटी को कंबाइन करके, उनकी इनकम्स को कंबाइन करके, इनकम्स को कंबाइन करके एक सिंगल एलिजिबिलिटी बना सकते हैं, एक सिंगल एलिजिबिलिटी बना सकते हैं। अब जैसे अगर चार बंदे हैं फैमिली में, बाप है उसका, उसके दो बेटे हैं, उनके आगे एक बेटा है, तो चार बंदे हैं, चारों की आईटीआर में अलग अलग इनकम्स आ रही हैं, तो उन चारों को को एप्लीकेंट लेके, चारों को स्ट्रक्चर में लेके, चारों की इनकम को कंबाइन करके एक सिंगल इनकम बना के उसके ऊपर आप LAP की एलिजिबिलिटी बना सकते हैं। जबकि Working capital में इस तरह की आपको फैसिलिटी नहीं होती। इसमें Working capital में आपकी इनकम कॉम्बिनेशन की आपको कोई फैसिलिटी नहीं मिलती कि आप अलग अलग लोगों की इनकम कंबाइन करके वो बना दो, ठीक है। तो ये चीज़ है। बाकी जो यहाँ पे मैंने प्रॉफिट एंड लॉस वाला पॉइंट बताया, तो उसमें इसको इन अदर वर्ड्स डिफाइन किया जा सकता है कि ये इनकम बेस्ड प्रोडक्ट है आपका LAP, इनकम बेस्ड प्रोडक्ट बोल देते हैं कि आप कितना कैश फ्लो जनरेट कर रहे हैं, कैश फ्लो बेस्ड प्रोडक्ट है आपका। जबकि ये आपका जो है वो ऑपरेटिंग साइकिल बेस्ड प्रोडक्ट ज्यादा है, राइट। और क्या डिफरेंसेस है, LAP के अंदर कोई भी करंट एसेट्स फिक्स्ड एसेट्स के ऊपर चार्ज नहीं लिया जाता, ये आपको पता ही है। जबकि Working capital में करंट एसेट्स और फिक्स्ड एसेट्स के ऊपर चार्ज लिया जाता है। इसी वजह से तो कोलेटरल, एक ये भी रीजन है कि जिसकी वजह से हम कोलेटरल के ऊपर जो है मार्जिन ज्यादा रखते हैं LAP के अंदर, right. No after sale service, देखिए ये सबसे फेवरेट पॉइंट है सेल्स वालों का, नो आफ्टर सेल सर्विस। एक बार पैसा दिया उसके बाद भूल गए, उसके बाद भूल गए, कुछ भी क्लाइंट से बातचीत करने की जरूरत नहीं है, उसको मिल के आने की जरूरत नहीं है, उसका हालचाल पूछने की जरूरत नहीं है, वो आएगा तो आपके पास अपने आप आएगा, ठीक है। कोई आफ्टर सेल सर्विस नहीं देनी, एक बार लोन उसको दे दिया उसके बाद उसको पूछे पूछने की भी जरूरत नहीं है किसी चीज की, ठीक है। जबकि Working capital में रेगुलर आपको आफ्टर सेल सर्विस देनी पड़ेगी। रेगुलर आफ्टर सेल सर्विस कैसे कि क्लाइंट को कभी कई बार एकदम से पैसे की जरूरत पड़ेगी तो उसको एडहॉक लिमिट चाहिए, टेम्पररी ओवरड्राफ्ट लिमिट चाहिए, उसका एकदम से चेक लगे हैं तो उसको एकदम से आज के दिन में चेक क्लियर कराने तो चेक क्लियर करवा के देने पड़ेंगे आपको, इंट्राडे टीओडीज देनी पड़ेंगी, उसकी स्टॉक स्टेटमेंट्स अपडेट करवानी पड़ेंगी, उसका कोई पीनल लग गया तो पीनल वेव करवाना, उसके कोई बैंक में चार्जेस लगे तो चार्जेस उसका हैंडल करवा के देने, कोई और उसको ट्रांजैक्शन एकदम से उसको इशू करवा के देनी। तो क्योंकि उसका रेगुलर बिजनेस फ्लो आपके साथ चल रहा है, रेगुलर बिजनेस फ्लो आपके साथ चल रहा है, तो इस वजह से इसमें आपको आफ्टर सेल सर्विस काफी देनी पड़ती है, यानी कि इसमें पोर्टफोलियो मैनेजमेंट काफी हैवीली इन्वॉल्व है। पोर्टफोलियो जो आपने बना लिया अपने केसेस का, उसका पोर्टफोलियो मैनेजमेंट काफी एक्टिवली और हैवीली इन्वॉल्व है in as compare to LAP. LAP product में कोई रिन्यूअल नहीं करना पड़ता, आपको मैंने बताया ही है कि ये लॉन्गर टेन्योर के लिए लोन दिया जाता है, एक बार दे दिया उसके बाद भूल गए। जबकि ये टेन्योर होता है इसका, इसकी वैलिडिटी होती है ट्वेल्व मंथ्स की, ट्वेल्व मंथ्स के बाद लिमिट्स एक्सपायर हो जाती हैं तो उनको बारह महीने के लिए आगे फिर रिन्यूअल करना पड़ता है तो यानी कि एक साल के बाद आपके पास फिर से रिन्यूअल की फ़ाइल आती है इसकी Working capital की राइट LAP में ऑटोमेटिक मॉनिटरिंग आपके केस की। भाई आप सोचेंगे ऑटोमेटिक मॉनिटरिंग कैसे भाई? अब देखिए, अगर आपने किसी को ईएमआई बेस्ड प्रोडक्ट दे दिया ईएमआई बेस्ड प्रोडक्ट दे दिया तो ईसीएस सिस्टम आप लगा देते हैं कि उसके खाते से कि ईएमआई ऑटोमेटिकली कटती रहे हर महीने। तो किसी महीने अगर ईएमआई नहीं कटी मतलब नहीं कटी इन द सेंस बाउंस हो गई, अगर किसी महीने ईएमआई बाउंस हो गई तो उसी समय सारी एमआईएस में आपके केस का नाम आ जाएगा। सारे जो आपके ऑफ़िस की एम आई एम एस होंगी सेंट्रल लेवल पे, वहाँ पे आपके केस का नाम नेम हाईलाइट हो जाएगा कि भाई इसकी ईएमआई नहीं आई, ये ओवरड्यू में चल रहा है, क्लाइंट को फोन कीजिए और ईएमआई रिकवर करके दीजिए। तो जैसे ही ईएमआई बाउंस होएगी तो नेम हाईलाइट अगर हो गया तो ऑटोमेटिकली ये अकाउंट मॉनिटर हो गया। मॉनिटरिंग ऑटोमेटिकली चल रही है ना, क्योंकि जब जैसे ही रीपेमेंट में कमी आई तो वैसे ही आपको पता चल गया। जबकि Working capital product के अंदर आपको मैनुअल मॉनिटरिंग की रिक्वायरमेंट पड़ती है। आपकी सेंट्रल टीम को भी मैनुअली चेक करना पड़ता है कि भाई उसकी बैंकिंग में वो चर्निंग पूरी प्रॉपरली कर रहा है कि नहीं कर रहा, उसकी स्टॉक स्टेटमेंट में क्या हालात हैं, उसका स्टॉक ऑडिट हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है, उसका मतलब कोई क्रेडिट सबमिशन में ज़्यादा डिप तो नहीं हुआ। तो इस तरह से उसमें मल्टीपल फैक्टर्स रहते हैं कि उसको रेगुलर बार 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 मॉनिटर करना पड़ता है Working capital product में, राइट। तो ये डिफरेंसेस हैं। इसके अलावा और भी डिफरेंसेस मैं बोल सकता हूं कि और भी डिफरेंसेस रहते हैं इन प्रोडक्ट्स में, जितने मर्जी हम डिफरेंसेस और बना सकते हैं, बट ये जो मेन क्रिटिकल डिफरेंसेस हैं इनके ऊपर आपको फोकस करना ज़्यादा ज़रूरी है। आपको एक बार पता होना चाहिए इनके बारे में। बाकी तो बाय द टाइम जैसे आप सीखेंगे और तो आपको और चीज़ें पता चलती चली जाएंगी कि और क्या क्या डिफरेंसेस इसमें से बना सकते हैं हम लोग। तो I hope आपने इस फर्स्ट video को एंजॉय किया होगा LAP वाली को। बाकी हम आगे वीडियोस में जाके सीखेंगे कि क्या क्या प्रोडक्ट है LAP के बारे में। तो उनमें से काफ़ी सारी वीडियोस मैं आपके लिए अवेलेबल कराऊंगा एज यूजुअल, और कुछ वीडियोस उसमें स्पेसिफिक रहेंगी फॉर मेंबर्स ओनली। तो अगर आपको पूरी फुल कोर्स का फ़ायदा उठाना है और सारा कुछ सीखना है तो आप प्लीज़ मेंबरशिप को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। कोई बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, सिर्फ two hundred rupees per month ही है उसकी cost, that is less than a cup of tea per day expense. तो बाकी वो आपकी इंडिविजुअल चॉइस है, इसमें कोई पुश नहीं है। सो, बाकी मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में मिलूंगा और आगे एक्सप्लेनेशन के साथ। Thank you very much guys.